री इन्विगोरेटिंग ट्रेड एंड इन्क्लोसिव ग्रोथ रिपोर्ट जिसमें बजा है भारत का डंका जमकर हुई है मोधी सरकार की आर्थिक नीतियों की तारीव और तारीव करने वाला कोई और नहीं बलकि आई एमेफ यानी अंतरराश्ट्रिय मुद्राकोश, डब्ल इन तीनों ही एजेंसियों ने इस रिपोर्ट में कहा है कि बीते सालों में भारत में किये गए आर्थिक सुधारों का ही नतीजा है कि भारत में Ease of Doing Business अधिक खुलापन, बहतर नियमन और ज्यादा निवेश का रास्ता खुला है भारती इंफ्रास्ट्रक्चर यूनिट्स के पास विदेशी इकाईयों से सेवा लेने के मौके बढ़े हैं मैनिफेक्टरिंग सेक्टर में भी बहतर व्यापार सेवाओं का विकल्प मिल रहा है इस से नए कारोबारों और टेक्नलोजी में निवेश के अफसर खुले हैं इंडियन टेक्नलोजी से लेस स्टार्ट अप भी दुनिया में तेजी से अपनी पहचान कायम कर रहे हैं और इन स्टार्ट अप को भी निवेश मिल रहा है साल 2016 की एक रिसर्च का हवाला देते हुए इस रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत में बैंकिंग, बीमा, दूरसंचार और परिवहन जैसे क्षेत्र में बड़े सुधारों से इंफ्रास्ट्रक्चर क्षेत्र में विदेशी और स्थानियें दोनों तरहें की कंपनियों की उत्पादक शमता बढ़ी है यानि मोधी सरकार की एक बार फिर पूरी दुनिया में हो रही है वाह वाही